हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान विषय की वार्षिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। ये परीक्षा आपकी सात मार्च को और इसकी तैयारी हमने शुरू कर दी है। इसके पहले भूगोल विषय के सारे एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी हमने कर ली थी और आज हम भारत और समकालीन विश्व, जो कि आपकी इतिहास की पुस्तक है, उसके सारे एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी कर लेंगे। अर्थशास्त्र के प्रश्न भी हमने तैयार कर लिए थे और इसके बाद अगले वीडियो में हम राजनीति विषय जो है उसके भी सारे एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी कर लेंगे। इस प्रकार से हम सामाजिक विज्ञान की संपूर्ण तैयारी करने वाले हैं और इसके साथ ही जो चार नंबर में एक प्रश्न आएगा नक्शे वाला, मानचित्र में हमें दर्शाना होगा, वह भी तैयार करेंगे जिससे कि हमारा वो जो चार नंबर का प्रश्न है वह पूरी तरह से तैयार हो जाए। तो शुरू करते हैं। भारत और समकालीन विश्व मतलब इतिहास जो विषय है उसके सारे एक एक नंबर के प्रश्न हम अभी तैयार कर लेंगे। तो पहला प्रश्न है, फ्रेडरिक सारियू कहाँ के कलाकार थे? फ्रेडरिक सारियू कहाँ के कलाकार थे? तो इसका उत्तर होगा फ्रांस। वे फ्रांस के कलाकार थे। अगला है, विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की? तो यह रचना करी थी दिदरो ने। अगला है, जर्मनी में एकीकरण की आधारशिला किसने रखी? तो जर्मनी में एकीकरण की आधारशिला रखी थी नेपोलियन बोनापार्ट ने। इसके बाद है, राष्ट्रवाद को चित्रों के माध्यम से दर्शाने वाला फ्रांसीसी कलाकार है। तो राष्ट्रवाद को चित्रों के माध्यम से दर्शाने वाला फ्रांसीसी कलाकार है फ्रेडरिक सारियू। इसके बाद है, फ्रांस में किसकी छवि सिक्कों और डाक टिकटों पर अंकित की गई? तो इसका उत्तर आएगा मारियान की, ठीक है, मारियान। इसके बाद है, आंखों पर पट्टी बंधे हुए और तराजू लिए हुए महिला किस बात का प्रतीक है? तो यह प्रतीक है न्याय का, ठीक है, न्याय का प्रतीक है। आंखों पर पट्टी बंधे हुए और तराजू लिए हुए महिला किस बात का प्रतीक है? तो इसका उत्तर होगा न्याय। इसके बाद अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है, फ्रांसीसी कलाकार फ्रेडरिक सारियू ने चित्रों की श्रृंखला बनाई। तो चार या छह दो ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसका उत्तर आएगा चार, ठीक है, चार आएगा। फ्रांसीसी कलाकार फ्रेडरिक सारियू ने चार चित्रों की श्रृंखला बनाई। दूसरा है, राष्ट्रवाद की पहली अभिव्यक्ति सन में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई, तो कौन से सन में हुई थी? तो इसका उत्तर आएगा सत्रह सौ नब्बे में। अगला है अठारह सौ चार की नागरिक संहिता, जिसे आमतौर पर संहिता के नाम से जाना जाता है। तो अठारह सौ चार की जो नागरिक संहिता थी उसे नेपोलियन संहिता के नाम से जाना जाता है, ठीक है, नेपोलियन संहिता। इसके बाद है, गालिसिया में कुलीन वर्ग भाषा बोलता था, तो वो भाषा बोलता था पोलिश, पोलिश भाषा बोलते थे कुलीन वर्ग। इसके बाद है अठारह सौ इकहत्तर के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत क्षेत्र था, तो कौन सा क्षेत्र था? तो यहाँ आएगा बाल्कन क्षेत्र, बाल्कन। अठारह सौ इकहत्तर के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत, स्रोत जो है बाल्कन क्षेत्र था।
इसके बाद अगला प्रश्न है, सही जोड़ी बनाने वाला, ठीक है, यहाँ सही जोड़ी बनानी है। तो इसमें जो पहला है नेपोलियन की पराजय, ठीक है, दो खंड दे रखे, खंड और खंड ब, क और ख दे रखे यहाँ पे, और खंड क में है नेपोलियन की पराजय, वियना संधि का सदस्य नहीं, जूसेपे गैरीबाल्डी, रक्त और लोह की नीति, मारियान की प्रतिमाएँ। तो इसकी जोड़ी बनेगी नेपोलियन की पराजय 1815 वाटरलू में, ठीक है, यहाँ पर हुई थी नेपोलियन की पराजय, नेपोलियन की पराजय 1815 वाटरलू में। इसके बाद है वीना संधि का सदस्य नहीं, तो इस संधि का सदस्य कौन नहीं था? अमेरिका। इसके बाद है जूसेपे गैरीबाल्डी, यह एक नाविक था। रक्त और लोह की नीति यह बिस्मार्क की है, रक्त और लोह की नीति बिस्मार्क। मारियान की प्रतिमाएँ राष्ट्रीय प्रतीक बन गई थी, ठीक है, मारियान की प्रतिमाएँ राष्ट्रीय प्रतीक। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह है एक शब्द वाक्य में उत्तर लिखिए। तो इसमें है स्टेट जनरल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम बदलकर कर दिया गया था नेशनल असेंबली। स्टेट जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया गया था, ठीक है, स्टेट जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया गया था। 1813 में लाइस्पिक की लड़ाई हारकर फ्रांस लौटते हुए डाकिये के रूप में किसे दर्शाया गया है? तो यह दर्शाया गया था नेपोलियन को, ठीक है, नेपोलियन को। इसके बाद नेपोलियन ने इटली और हमला कब किया? तो उसने कब किया था? सत्रह सौ संतानवे में, सत्रह सौ संतानवे में। अर्थशास्त्र के प्रोफेसर फ्रेडरिस्ट किस देश से थे? तो वे जर्मनी से थे। लॉर्ड बायरन कौन था? लॉर्ड बायरन अंग्रेज कवि था। लॉर्ड बायरन अंग्रेज कवि था। इसके बाद है मारियान की प्रतिमाएँ कहाँ लगाई गई? तो वे सार्वजनिक चौकों पर लगाई गई थी। सार्वजनिक चौक जितने भी थे वहाँ पर लगाई गई थी मारियान की प्रतिमाएँ। 1861 में किसको एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया? तो वह इमेनुअल द्वितीय को घोषित किया गया था। 1861 में किसको एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया? तो यहाँ आएगा इमेनुअल द्वितीय को। इसके बाद है जालवेराइन क्या था? जालवेराइन क्या था? तो यह एक संघ जिसमें अधिकांश जर्मन राष्ट्र शामिल थे था, ठीक है, जालवेराइन जो एक संघ था जिसमें अधिकांश जर्मन राष्ट्र शामिल थे। इसके बाद है अगला प्रश्न, सत्य असत्य बताइए। तो इसमें पहला, वियना सम्मेलन की मेजबानी ऑस्ट्रिया के चांसलर मैटरनिख ने की थी, तो यह कथन सत्य है। इसके बाद है 1815 में स्थापित रूढ़िवादी शासन व्यवस्थाएँ निरंकुश थी, तो यह भी सत्य है। 19वीं सदी के मध्य में इटली 10 राज्यों में बैठा था, तो यह असत्य है।
1804 की नागरिक संहिता को आमतौर पर हिटलर की संहिता के नाम से जानते हैं, तो यह भी असत्य है क्योंकि नेपोलियन संहिता आएगा यहाँ पर। और लाल टोपी, तिरंगा और कलगी स्वतंत्रता और गणतंत्र के चिन्ह थे, तो यह कथन सत्य है। के बाद इसी में आगे करेंगे अगला जो अध्याय भारत में राष्ट्रवाद, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम कर रहे हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें पहला है हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखी? तो हिंद स्वराज पुस्तक लिखी थी महात्मा गांधी ने। इसके बाद अगला प्रश्न है चौरी चौरा की घटना कब हुई? तो यह घटना हुई थी 5 फरवरी 1922 को, 5 फरवरी 1922 को। इसके बाद है रोलेट एक्ट कब पारित हुआ? तो यह पारित हुआ था 1919 में। रोलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब हुई? तो यह हड़ताल हुई थी 6 अप्रैल 1919 को। इसके बाद स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वीर सेनानी भगत सिंह ने कौन सा प्रसिद्ध नारा दिया था? तो उन्होंने नारा दिया था इंकलाब जिंदाबाद। जलियांवाला बाग की घटना कब घटित हुई? तो यह घटना हुई थी 13 अप्रैल 1919 को। इसके बाद 1918 में गांधी जी सूती कपड़ा कारखानों के मजदूरों के बीच सत्याग्रह आंदोलन चलाने कहाँ पहुँचे थे? तो ये पहुँचे थे अहमदाबाद। इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो यह शुरू हुआ था अगस्त 1942 में। साइमन कमीशन कब भारत आया? तो साइमन कमीशन आया था 1928 में। पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव कब पारित हुआ? तो यह प्रस्ताव पारित हुआ था 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। इसके बाद अगला है साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान ब्रिटिश पुलिस के द्वारा किए गए हमले में कौन घायल हुए थे? तो यहाँ घायल हुए थे लाला लाजपत राय। साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन हो रहा था, उस समय जो ब्रिटिश पुलिस थी उन्होंने हमला कर दिया था, जिससे कि लाला लाजपत राय घायल हो गए थे। करो या मरो का नारा किस आंदोलन में दिया गया? तो यह दिया गया था भारत छोड़ो आंदोलन में। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया था। बाद हम आगे करेंगे, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। इसमें पहला, भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? तो भूमंडलीकरण की शुरुआत हुई थी 1990 के दशक में। गिरमिटिया किसे कहा जाता है? ठीक है, गिरमिटिया किसे कहा जाता है? तो गिरमिटिया जो थे अनुबंधित मजदूर को कहा जाता है, अनुबंधित मजदूर को। इसके बाद द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभाव को समाप्त करने के लिए हुआ? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आर्थिक दुष्प्रभाव को समाप्त करने के लिए यूरोपीय संघ का उदय हुआ था। यह एक संस्था है यूरोपीय संघ। इसके बाद है प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो यह व्यापार होता था रेशम मार्ग से। एशिया और यूरोप के बीच व्यापार होता था रेशम मार्ग से।
इसके बाद है बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हुआ? तो यह औद्योगिक क्रांति के बाद हुआ, ठीक है, औद्योगिक क्रांति के बाद। इसके बाद है ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो यह हुआ था 1944 में। विश्व बाजार के स्वरूप का आधार क्या था? तो यह आधार था वस्त्र बाजार। पहले विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? तो शहर था अलेक्जेंड्रिया। इसके बाद है गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो बिहार के पश्चिम क्षेत्र से अनुबंधित मजदूर जो भेजे जाते थे और बिहार के पश्चिम क्षेत्र से। इसके बाद है रिदर किटर का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है पशुओं से। इसके बाद है I F M का पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। नहर कॉलोनियां कहाँ थी? तो ये कॉलोनियां थी सिंचित क्षेत्र में। इसके बाद है कॉर्न ला का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है ब्रिटेन में मक्का पर लगाए गए प्रतिबंधित कानून से है। ब्रिटेन में मक्का पर लगाए गए प्रतिबंधित कानून से है। अगला प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो ये विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1919 के बीच, ठीक है, 1914 से 1919। इसके बाद है भारत में ग्लोबलाइजेशन कब शुरू हुआ? तो भारत में ग्लोबलाइजेशन शुरू हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे से। एनईओ क्या है? नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, ठीक है, एनईओ है नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था। इसके बाद है सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान कोड़ियों का क्या उपयोग था? तो इसका उपयोग था मुद्रा, मुद्रा के रूप में उपयोग होता था, ठीक है, मुद्रा के रूप में। अगला प्रश्न है कॉर्न लॉ का संबंध किस देश से है? तो इसका संबंध ब्रिटेन से था। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। नूडल्स किस राष्ट्र से पश्चिमी देशों में पहुंचे थे? तो ये चीन से पहुंचे थे। 1890 के दशक में रिंडर पेस्ट नामक बीमारी किस देश में फैली? तो यह फैली थी अफ्रीका में। इसके बाद अगला प्रश्न है औद्योगिकरण का युग वाले अध्याय से। इसमें पहला है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। किस म्यूजिक कंपनी ने सन 1900 में संगीत की किताब प्रकाशित की? तो यह म्यूजिक कंपनी थी E T Pal music company. E T Pal music company ने 1900 में संगीत की किताब प्रकाशित की थी। इसके बाद अगला है भूमध्य सागर के पूर्व में स्थित देशों को क्या कहते हैं? तो इन्हें कहते हैं प्राच्य। इसके बाद अगला है चुन्नटों के सहारे कपड़े को समेटने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं फूलर। स्पिनिंग जेनी मशीन का आविष्कार किसने किया? तो यह आविष्कार किया था जेम्स हरग्रीव्स ने। अगला है जे एन टाटा ने भारत का पहला लौह इस्पात संयंत्र कहाँ स्थापित किया? तो उन्होंने स्थापित किया था जमशेदपुर में, ठीक है, जमशेदपुर में। इसके बाद सही विकल्प चुनकर लिखिए वाला प्रश्न है। तो इसमें पहला है औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई? तो प्रारंभ हुई थी इंग्लैंड में।
अगला है सूती कपड़ा मिल की रूपरेखा किसने तैयार की? तो ये रूपरेखा तैयार की थी रिचर्ड आर्कराइट ने। इसके बाद है 1840 के दशक तक इंग्लैंड का कौन सा उद्योग सबसे बड़ा उद्योग बन चुका था? तो उद्योग था सूती वस्त्र उद्योग, ठीक है, सूती वस्त्र उद्योग। इसके बाद अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला, कोलकाता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाले थे तो वे थे सेठ हुकुमचंद। कोलकाता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाले सेठ हुकुमचंद थे। अगला है, वस्तुओं की गुणवत्ता के प्रतीक को लेबल कहते हैं। अगला है, उद्योगपति मजदूरों की भर्ती के लिए जाबर रखते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बुनकरों पर निगरानी रखने के लिए गुमास्ता नियुक्त किए थे, ठीक है, बुनकरों पर निगरानी रखने के लिए उन्होंने गुमास्ता नियुक्त किए थे। 1834 में सनलाइट साबुन के कैलेंडर पर भगवान विष्णु की तस्वीर छपी थी। इसके बाद है स्पिनिंग जेनी मशीन का प्रयोग ऊन कताई के कार्य के लिए होता था। इसके बाद है सही जोड़ी, तो इसमें खंड अ जो है इसमें दे रखा है stapler, fuller, guilds, spinning jenny, carding, Dwarkanath Tagore और भाई भोसले। तो इसकी जोड़ी बनाएंगे। सबसे पहले स्टेपलर, उनको छांटने वाला, दूसरा है फूलर, चुन्नट के कपड़े समेटने वाला, इसके बाद है तीसरा गिल्ड्स, उत्पादकों के संगठन है, स्पिनिंग जेनी, तो यह है ऊन कताई मशीन, कार्डिंग, तो कार्डिंग है ऊन कटाई। इसके बाद है द्वारकानाथ टैगोर, तो द्वारकानाथ टैगोर जो है वे यहाँ पे आएगा जहाज निर्माण, ठीक है। इसके बाद है भाई भोसले, ट्रेड यूनियन लीडर। इसके बाद अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सत्य असत्य में दीजिए। इसमें पहला है 1928 के ग्राइप वाटर के कैलेंडर में भगवान विष्णु का चित्र था, तो यह कथन असत्य है, ठीक है, असत्य है। इसके बाद दूसरा है विक्टोरिया कालीन ब्रिटेन में उच्च वर्ग के लोग हाथ से बनी वस्तुओं को महत्व देते थे, तो यह सत्य है। अगला है जमशेद जी एक पारसी बुनकर के बेटे थे, तो यह कथन भी सत्य है। जे एन टाटा ने जमशेदपुर में पहला सूती वस्त्र उद्योग लगाया था, तो यह असत्य है। और प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन कम हुआ, तो यह भी असत्य है। तो इस प्रकार से हमने भारत और समकालीन विश्व मतलब इतिहास के सारे एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी कर ली है। इसके बाद हम राजनीति विषय के एक एक नंबर के प्रश्न तैयार करने के बाद दो नंबर और तीन और चार नंबर के प्रश्नों की तैयारी करेंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।